अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा हरी मिर्चों का खट्टा सालन कहिए, सब्जी कहिए। वैसे इसे मैं सर्व कर रही हूँ pulao के साथ, आप चाहें तो बिरयानी के साथ सर्व, काफ़ी लोग बिरयानी के साथ इससे सर्व करते हैं। इनफैक्ट मैंने तो कई जगह पे देखा है कि जो मिर्चों का, जो पतली मिर्ची आती है उसका पतला पतला सालन बना के बिरयानी के साथ सर्व करते हैं। लेकिन आज चलिए मैं ये वाला बता देती हूँ आपको। शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिर्चों का सालन बनाते हैं। चलिए, ये है तकरीबन मैंने ग्यारह बारह मिर्ची लिए हैं, आप देख सकते हैं। ज़्यादा स्पाइसी वाले नहीं हैं, फीके हैं, ज़्यादा तीखे नहीं हैं, धोए हुए हैं। पानी अच्छे से मैंने पोंछ लिया था और हर एक उसके अंदर, मिर्चों के अंदर मैं स्लिट मार रही हूँ। अब मैं अंदर से है ना ये जो बिज्जे होते हैं वो मैं नहीं निकाल रही हूँ क्योंकि ज़्यादा स्पाइसी है नहीं तो बिज्जे रहने देती हूँ। आप चाहें तो निकाल सकते हैं, आप चाहें तो ऐसी ही लेस स्पाइसी के अंदर पतली मिर्चियाँ भी मिलती है और छोटी भी मिलती हैं, तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक कढ़ाई के अंदर तेल डाल दीजिए, आप आपके हिसाब से डाल दीजिएगा। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोल के ये जो हमारी मिर्चियां हैं इसे सारी को डाल दीजिए। थोड़ा सा दूर खड़े रह के इसे फ्राई कीजिएगा कि आपके ऊपर तेल उड़े ना। जब आप देखें कि हल्के हल्के स्पॉट्स आने लगे हैं, हल्का हल्का कलर चेंज होने लगा है, बस वहां तक ही हमें इसे थोड़ा सा फ्राई करना है। अब इन्हें सारों को निकाल लीजिए नितार कर और साइड पर रख दीजिए। अब हम आगे की प्रोसीजर कर लेते हैं। यह है तकरीबन 50 ग्राम कच्ची सींग थी, मैंने तवे के ऊपर भून लिया और पक गई, उसके बाद मैंने प्याले में निकाल लिया। यह है 50 ग्राम सफ़ेद तिल, इसे भी मैंने भून लिया था तवे के ऊपर और फिर प्याले में निकाल लिया। अब ये दोनों को मैंने छील नहीं निकाला, आप चाहें तो छील निकाल सकते हैं छिलटे ये इसके, और दोनों को डाल दीजिए मिक्सर जार के अंदर, थोड़ा पानी डाल दीजिए और बहुत अच्छा ब्लेंड कर दीजिए, एकदम पेस्ट होए तक इसे ब्लेंड कर लीजिए। ये देखिए ऐसे, और इसे साइड पर रख दीजिए। अब यही कढ़ाई के अंदर जो तेल है इसमें डाल दीजिए वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच सरसों यानी कि राई, वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच मेथी के दाने और आधा छोटा चाय का चम्मच ज़ीरा साबुत वाला और थोड़े से कड़ी पत्ते डाल दीजिए दस बारह, और चूल्हा फास्ट आंच पर कर कर इसे थोड़ा सा तड़तड़ा जाने दीजिए सारी चीज़ों को। जब अच्छा तड़तड़ा जाए और इनके फ्लेवर तेल के अंदर छूट आए तो अब डाल दीजिए एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी डालकर फास्ट आंच पर भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक अदरक लहसुन के कच्चेपन की खुशबू नहीं चली जाती तब तक। मैंने आधा कप पानी साइड पर रखा है, उसमें से एक दो टेबलस्पून जितना मैंने पानी डाल दिया। एक बार चला लीजिए। अब हम थोड़े से मसाले डाल देते हैं।
वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर डाल दीजिए, एक छोटा चाय का चम्मच भरकर धनिया पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच भरकर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। वैसे ये स्पाइसी वाला नहीं है तो मैं एक डाल रही हूँ छोटा चाय का चम्मच, आप ज़्यादा या कम अपने स्वाद अनुसार कर सकते हैं। एक छोटे चाय का चम्मच भुना पीसा ज़ीरा पाउडर डाल दीजिए, नमक स्वाद अनुसार डाल दीजिए, एक बार चला लीजिए। अच्छा, इसके साथ साथ मैं डाल देती हूँ थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर। ये डालकर मिक्स कर लीजिए। अब वो जो पानी मैंने साइड पर रखा है इसका आधा पानी मैं डाल देती हूँ, इसे मिक्स कर लीजिए और चूल्हा मीडियम आंच करके इसे थोड़ा सा भून लीजिए मसाले में। जब थोड़ा भुना जाए आप देख सकते हैं और तेल छूटने लगे, और वो जो पानी साइड पर रखा है उसमें से फिर से मैंने थोड़ा पानी डाला, इसे मिक्स कर लीजिए। स्लो आंच पर ढक कर इसे दम पर पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक मसाले थोड़े भून नहीं जाते और तेल नहीं छूट जाता। जब वो हो जाए तो वापस आपने देखा मैंने खोलकर फिर से जो बचा हुआ पानी था वो मैंने सारा डाल दिया। इसे डाल दीजिए, ढक कर फिर से स्लो आंच पर दो तीन मिनट तक पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक तेल नहीं छूट जाता। मसाले अच्छे से भुना गए, आपको चाहिए तो और आप एक दो मिनट और भुनने रख सकते हैं थोड़ा पानी डालकर, बट मेरे परफेक्टली भुना गए हैं। तो अब यहाँ पर वो जो साइड पर हमने रखा था पीस कर मसाला, वो सारा डाल दीजिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर, और बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए, चला लीजिए और इसमें हल्का हल्का तेल छूटने दीजिए। जब हल्का हल्का तेल छूट जाए, एक दो मिनट में तो तेल छूटने लगेगा, तब डाल दीजिए वन फोर्थ कप जितना पानी है ना मिक्सर जार के अंदर चलाकर इसमें डाल दीजिएगा। मिक्सर जार के अंदर चलाकर डालेंगे ना इसमें पानी, तो मिक्सर जार के अंदर जो भी चिटका हुआ है वो सारा भी हमें मिल जाएगा। तो चलिए इसे भी डालकर मैं मिक्स कर लेती हूँ। हल्का उबाल आने लगे तो स्लो आंच करके इसे ढक कर चार पाँच मिनट तक दम पर पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक तेल नहीं छूट जाता। चलिए छः सात मिनट हो चुकी हैं, तेल ऊपर आ चुका है, मसाला बढ़िया सा भून चुका है ये वाला भी। तो अब मैं इसके अंदर थोड़ा पानी डाल देती हूँ, आधा कप पानी डाल दीजिए और इसे मिक्स कर लीजिए। सबसे पहले तो साइड पर मैंने दो तीन टेबलस्पून जितना इमली का, इमली को है ना भिगा के रख दिया था। अब आप इमली को भिगा के रख देंगे आधे घंटे पहले और उसे निचोड़ लीजिएगा तो जो बचेगा वो आपको इमली का गूदा मिल जाएगा। अब मैं इसे छान लेती हूँ तो यानी कि जो भी नीचे आ रहा है वो इमली का पानी मिल रहा है, यानी कि इमली का गूदा मिल रहा है, इमली का पल्प मिल रहा है। ये आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं, कितना खट्टा या कितना कम खट्टा चाहिए वो आप एडजस्ट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने पूरी तरीके से पल्प निकाल लिया है इमली के गूदे का, इमली का, और इसे मिक्स कर लीजिए। अब आप देख सकते हैं कि Gravy कम लग रही है, राइट। अब इसमें आप डालना चाहें तो पानी डाल सकते हैं, नहीं डालना चाहें तो आप मत डालिए, डायरेक्ट मिर्चें डाल दीजिएगा। बट मुझे कम लग रहे तो मैं तो पहले नमक भी एडजस्ट कर ली, आप भी चाहें तो नमक एडजस्ट कर सकते हैं। मुझे Gravy कम लग रही थी तो मैंने वन फोर्थ कप जितना पानी डाला। यहाँ साइड पर ये जो मिर्चें रखें ये सारे डाल दीजिए, इसे फास्ट आंच कर दीजिए चूल्हे को और इसमें मिक्स कर लीजिए सबसे पहले तो, और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। जब अच्छा उबाल आ जाए तो स्लो आंच करके आठ नौ मिनट तक दम पर स्लो आंच पर पकने दीजिए। अब मैंने वन फोर्थ कप जितना पानी डाला है, आपने नहीं डालना है तो मत डालिएगा, स्किप कर सकते हैं आप ये वन फोर्थ कप पानी जो मैंने डाला था। तो ये बन गया हमारा मिर्चों का सालन। आठ नौ मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है। मैं कुछ देर के बाद इसे सर्व करूंगी तो वापस इसे थोड़ा गर्म करने वाली हूँ। अब ये देख सकते हैं आप मिर्चें क्या बढ़िया से हो चुके हैं। तो ये हरे मिर्चों का खट्टा सालन आप चाहें तो रोटी, पराठा, फुल्का, बटर नान किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। वैसे इनमें से कुछ की रेसिपी लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है, आप वहां चेक कर लीजिएगा। बट मैं यहाँ पर है ना pulao के साथ सर्व कर रही हूँ, बट काफ़ी लोग बिरयानी के साथ भी सर्व करते हैं, तो आप उसके साथ भी सर्व कर सकते हैं। खटास थोड़ी ज़्यादा रखिएगा तो आपको मज़ा आएगा खाने के अंदर। नमक बराबर से एडजस्ट कर लीजिएगा। मैंने ज़्यादा स्पाइस डाला नहीं है क्योंकि ये मिर्चें हैं, इनका स्पाइस भी छूटता है Gravy के अंदर। आप देख सकते हैं वन फोर्थ कप पानी डालने के बावजूद भी अच्छी खासी थिक Gravy हुई है ना हमारी। और मिर्चें ऐसे सॉफ्ट ही होने चाहिए कि खाने में मज़ा आए आपको। तो चलिए, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और आपने बनाया तो आपको टेस्ट कैसा लगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।